नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. उत्तराखंड में आखिर वो दिन नजदीक आ गया है जब उत्तराखंड को नया मुख्यमंत्री, नया मंत्रिमंडल मिलने जा रहा है। सबको पहले इंतजार था 10 मार्च का कि नतीजे क्या होंगे, उसके बाद सरकार किसकी बनेगी ये तस्वीर तो साफ हो गई, लेकिन मुख्यमंत्री और मंत्रिमंडल में कौन-कौन शामिल होगा इसको लेकर असमंजस बरकरार रहा। केंद्र से खबर आई कि कोई भी फैसला होली के बाद होगा। होली भी अब जा चुकी है, रंगों का त्योहार संपन्न हो चुका है। उत्तराखंड के अलग-अलग पहाड़ी क्षेत्रों से देहरादून की तरफ रुख करने वाले विधायक भी अब पहुंच चुके हैं राजधानी में। 19 मार्च की शाम तक तमाम विधायकों को देहरादून पहुंचने का निर्देश पार्टी की तरफ से पहले ही दिया जा चुका है। इससे अंदाजा लगता है कि 20 मार्च को विधानमंडल दल की बैठक संभावित है। विधानमंडल दल की बैठक यानी सीधा-सीधा मुख्यमंत्री का चयन। नेता सदन जो होगा वही मुख्यमंत्री होगा। उसकी शपथ ग्रहण या तो 20 मार्च की शाम को या 21 मार्च को संभावित है। खबर कुछ इस तरीके से आ रही है कि जो भी मुख्यमंत्री बनेगा और जो उसका मंत्रिमंडल होगा उसका शपथ ग्रहण समारोह सादा नहीं होगा, यानी पूरे भव्य आयोजन के साथ शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया जाएगा। पहले संभावना जताई जा रही थी कि यह समारोह राजभवन में होगा, लेकिन जब शो को ग्रैंड बनाने की तैयारी हुई तो कहीं दूसरी जगह भी तैयारियां की जा रही हैं। खबर है कि इस शपथ ग्रहण समारोह में उत्तराखंड के तो तमाम बड़े-बड़े दिग्गज शामिल होंगे ही, दूसरे राज्यों में बीजेपी या बीजेपी के समर्थक दल जो हैं उनके मुख्यमंत्री भी शामिल हो सकते हैं। इसके अलावा केंद्र के कई बड़े नेता, बड़े पदाधिकारी, भारतीय जनता पार्टी और संघ से जुड़े कई वरिष्ठ नेताओं के भी शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने की अटकलें लगाई जा रही हैं। खबर इस तरीके की है कि शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी नए मुख्यमंत्री को आशीर्वाद देने के लिए पहुंच सकते हैं। तमाम तैयारियां तो हो चुकी हैं, एक तरीके से कहें बारात पूरी तरीके से सजने को तैयार है, चलने को तैयार है। दूल्हा कौन होगा इसकी जानकारी केंद्रीय नेतृत्व को तो है, लेकिन आम जनता तक अभी यह जानकारी नहीं पहुंची है। 20 मार्च को नए मुख्यमंत्री और नए मंत्रिमंडल का नाम तय हो जाएगा। इस तरीके की खबरें, इस तरीके की पूरी संभावनाएं बनी हुई हैं।
मुख्यमंत्री के साथ साथ प्रोटेम स्पीकर का चयन किया गया है। बंशीधर भगत को प्रोटेम स्पीकर बनाया गया है। प्रोटेम स्पीकर विधायकों को शपथ दिलाते हैं और वहीं पर कई बार तय हो जाता है कि जो स्पीकर होंगे विधानसभा के वो कौन होंगे। आमतौर पर यह परंपरा रहती है कि जो सबसे वरिष्ठ विधायक होते हैं उनको ही प्रोटेम स्पीकर का दर्जा दिया जाता है। ये एक सम्मानजनक पद है जो तमाम विधायकों को शपथ दिलाते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात और महत्वपूर्ण है कि जो नया मंत्रिमंडल होगा वो भी बहुत कुछ नया आकार लिए हुए होगा, क्योंकि हरक सिंह रावत और यशपाल आर्य बीजेपी छोड़कर कांग्रेस के पाले में जा चुके हैं। स्वामी यतीश्वरानंद चुनाव हार चुके हैं। अगर पुष्कर सिंह धामी के हाथ में कमान नहीं दी तो पुष्कर सिंह धामी भी मंत्रिमंडल से बाहर हो सकते हैं। ऐसे में चार सीधा-सीधा नए पद सृजित होते हुए नजर आ सकते हैं। और अगर किसी पुराने मंत्री को ही विधानसभा का अध्यक्ष नियुक्त कर दिया जाता है तो एक पद और खाली हो जाएगा, यानी पाँच नए मंत्रियों को एडजस्ट करने की पूरी संभावनाएँ हैं। खबर दिल्ली दरबार से या बीजेपी के कुछ अंदरूनी सूत्र हैं उनसे ये आ रही है कि जो भी मंत्रिमंडल में शामिल होंगे उनमें इस बात का खास ध्यान रखा जाएगा कि वो युवा हों, ऊर्जा से भरे हुए हों, यानी कि उनमें राजनीतिक दमखम हो और भविष्य में कम से कम 15-20 वर्षों तक राजनीति करने की उनकी हैसियत हो, उनकी उम्र उनको इजाज़त दे। तो ऐसे युवाओं पर भी खास नज़र होगी जिन पर पार्टी भविष्य के लिए दाव लगा सकती है। इसका मकसद ये है कि जो दूसरी पीढ़ी है बीजेपी की, उसको भी कहीं ना कहीं सरकार चलाने के लिए तैयार किया जाना है। अब ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि किन पुराने नेताओं को, किन पुराने मंत्रियों को मंत्रिमंडल में जगह मिलती है, किन नए युवाओं को मंत्रिमंडल में काम करने का मौका मिलता है और सबसे बड़ा इंतजार इस बात का है कि किसके नेतृत्व में सरकार अस्तित्व में आने जा रही है। नए मुख्यमंत्री या मंत्रिमंडल के शपथ ग्रहण समारोह के मद्देनजर पार्टी के जो प्रदेश प्रभारी हैं दुष्यंत गौतम, उन्होंने जायजा लिया तैयारियों का और उन्होंने स्पष्ट निर्देश दिए कि ये शपथ ग्रहण समारोह पूरी तरीके से भव्य होगा। और इसका जो मकसद है वो ना सिर्फ पार्टी के कार्यकर्ताओं के भीतर एक मैसेज देने का है, बल्कि पूरे प्रदेश भर की जो जनता है उस तक संदेश पहुंचाने का है कि बीजेपी की सरकार पूरे दमखम के साथ एक बार फिर से उत्तराखंड में वापस आ गई है। और इसका जो असर है वो भांपने की कोशिश की जा रही है कि जो 2024 के लोकसभा चुनाव की तैयारियों में पार्टी अभी से जुट गई है, तो जब इस तरीके के ग्रैंड फंक्शंस होते हैं उसका असर लंबे समय तक रहता है और पार्टी के कार्यकर्ता इन सब आयोजनों को खास तौर पर याद रखते हैं। वैसे भी भारतीय जनता पार्टी अपने आयोजनों को भव्य बनाने पर ज़्यादा भरोसा रखती है। ये आयोजन होगा देहरादून में, लेकिन तमाम जिलों और मंडलों में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग या वर्चुअल मोड से भी जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं वो अपने अपने क्षेत्रों से इसको सीधा देख सकते हैं, सीधा इस आयोजन में जुड़े रह सकते हैं। पार्टी ने चुनावी रैलियां भी कई डिजिटल या वर्चुअल मोड के जरिए की थी, इसलिए ये तकनीक का सहारा लेकर ज़्यादा से ज़्यादा उत्तराखंड के निवासियों तक पहुंचने की बीजेपी की कोशिश एक बार फिर से चढ़ती हुई नजर आती हुई नजर आएगी। तो ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि पार्टी का शपथ ग्रहण समारोह कितना भव्य होता है, कौन-कौन से बड़े नेता, बड़े पदाधिकारी इसमें शामिल होते हैं और सबसे बड़ा इंतजार तो इस बात का खत्म होगा कि आखिर कमान किसके हाथों में सौंपी जाएगी। साथियों, हमारी आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात करेंगे, लेकिन जाने से पहले आपसे आग्रह, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लीजिए और अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर करके अपने मित्रों तक पहुंचाइए। अगली रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।